Hello everyone, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Sanan Committee Report के बारे में। तो लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जो सानन कमेटी की रिपोर्ट होगी उसमें अब देरी होने वाली है, क्योंकि सरकार ने सानन कमेटी को कंसल्टेंट देने से मना कर दिया था। लेकिन अब जो है वो कंसल्टेंट सरकार ने सानन कमेटी को प्रोवाइड करवा दिया है। और इसमें क्या हुआ कि आ, मतलब सानन कमेटी ने सरकार से कंसल्टेंट मांगा और वहाँ से सरकार ने मना कर दिया, तो इधर से कमेटी ने मना कर दिया कि हम अपनी रिपोर्ट नहीं देंगे। तो एट the end सरकार को कंसल्टेंट प्रोवाइड करवाना पड़ा। तो अब जो है वो रिपोर्ट जो है वो दिवाली से पहले आ सकती है, लेकिन मुझे नहीं लगता, क्योंकि मतलब बहुत वेट हो गया और इनकी जो कोई भी बात रहती है उस पर तो अब ट्रस्ट करना मतलब बहुत मुश्किल हो चुका है, क्योंकि दस महीने हो चुके हैं। जब आएगी तब आएगी, तब देखेंगे, लेकिन ये अपडेट आपको देना ज़रूरी था। तो कंसल्टेंट मिल चुका है और क्लास थ्री की भर्ती जो कैटेगरी वाइज उसमें जो नियम रहेंगे उन पे अब काम होगा, स्क्रीनिंग होगी। तो यहाँ पे एक अच्छी न्यूज़ तो ये है कि मतलब चलो कि धीरे धीरे ही सही, लेकिन काम तो हो रहा है, क्योंकि पिछले कल जो मैंने आपको अपडेट दी थी उसके अकॉर्डिंग ऐसा हो गया था कि हो सकता था कि यहाँ पे कुछ बीच में लूप होल्स हो जाते, जिसकी वजह से क्या होता कि फिर हमें रिपोर्ट ही टाइमली साल देखने को ना मिलती, फिर अगले साल रिपोर्ट पे काम हो रहा है, फिर चयन आयोग की वर्किंग स्टार्ट हुई, तो धीरे धीरे फिर प्रोसेस और डिले होती। लेकिन फ़िलहाल ऐसा है कि अभी मतलब इस पर थोड़ा काम हो जाएगा और नियम अभी देखते हैं कि क्या सेट यहाँ पे होता है, या फिर जो Himachal Pradesh public service commission Shimla ने जो नए रूल्स क्लास थ्री भर्ती के लिए रखे हैं, क्या उन्हीं को यहाँ पे रखा जाता है। अगर उनको भी यहाँ पे रखा जाता है तो बहुत अच्छी बात होगी, क्योंकि सेट रखने का कोई मतलब नहीं बनता है और उनके हिसाब से भर्ती होती है। तो फिर ऐसा होगा कि जो लोग H P P S C के जो क्लास थ्री के एग्ज़ाम देते हैं तो यहाँ पे भी उनकी तैयारी हो जाएगी। लेकिन ये है कि जो कमेटी के मेंबर सेक्रेटरी हैं वो भी अभी इस हफ्ते छुट्टी पे जा रहे हैं, फिर उसके बाद जो अध्यक्ष हैं दीपक सानन, उनकी कॉन्फ्रेंस भी हिमाचल से बाहर है। लेकिन मुझे लगता है कि जो काम है वो जिस तरह से कछुआ चाल पे चला हुआ है वो चला रहेगा और रिपोर्ट है आपको एट the end देखने को मिल जाएगी। और यहाँ पे जो है वो सी डेक जो रिक्रूटिंग एजेंसी है उसके साथ भी यहाँ पे बात चली हुई है और यहाँ पे जो कार्मिक विभाग के सचिव हैं उन्होंने बोला हुआ है राज्य चयन आयोग में जो चीफ एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर हैं उनको कि जो भारत सरकार की एजेंसी सी डेक है उनसे आप बात करिए और इस एजेंसी से जिस तरह से मतलब ये एग्ज़ाम कंडक्ट करवाते हैं तो वहाँ से क्लियर हो जाएगा कि क्या हिमाचल में भी ये एग्ज़ाम कंडक्ट करवा सकते हैं, उस तरह का नेटवर्क क्या यहाँ पे अवेलेबल है, क्या इस एजेंसी को काम दिया जाए और इतना इसमें कितना खर्चा आएगा। तो ये सब चीज़ें साइड वाइज चली रहें ताकि फिर ज़्यादा दिक्कत ज़्यादा डिले नहीं हो, क्योंकि आपको पता है कि सरकारी काम में बहुत लंबा टाइम इनमें लगता है, तो उस हिसाब से है। बाकी अब जो रिपोर्ट का इंतज़ार अक्टूबर महीने में करना बिल्कुल बेकार है, November में ही अब कुछ होगा और फिर उसके बाद देखते हैं कि क्या नई अपडेट इसके रिगार्डिंग आ पाती है। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो आप वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।